नमस्कार and I welcome you all to Brainstorm Ed. मैं हूं रुपेश कुमार मिश्रा और स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने प्यारे यूट्यूब चैनल पे। देखिए, इस वीडियो में मैं जो बात करने जा रहा हूं ये बहुत ही आवश्यक वीडियो था आप लोगों के लिए, बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है और ये है आप लोग के एग्जामिनेशन से संबंधित। मतलब कि 2022 का लगभग परीक्षा, अगर हम डिग्री वन का बात करें, अगर हम डिग्री टू का बात करें या डिग्री थ्री का बात करें, लगभग परीक्षा अब खत्म होने को है। टू का हो रहा है, वन और थ्री का ख़त्म हो चुका है। अगले साल के लिए मतलब 2023 में जो परीक्षा होगा 2023 में, उसके रिगार्डिंग ये वीडियो रहने वाला है। आपने ये नोटिस अगर अभी तक नहीं देखा है तो आप लोगों को यहाँ से समझना है नोटिस को। ये क्या नोटिस है, डिग्री वन, टू और थ्री 2023 का जो है परीक्षा वो किस महीने से आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा, आप लोगों को कैसे तैयारी करना है, कहाँ से पढ़ना है, उसको मैं शॉर्ट में यहाँ पे थोड़ा आपको बताऊँगा। आपका रिजल्ट कब तक तेईस का आ जाएगा और परीक्षा कब से स्टार्ट हो जाएगा, हर एक पॉइंट यहाँ से आपको क्लियर हो जाएगा क्योंकि एक यूनिवर्सिटी की तरफ से एक अधिसूचना आपका दो से चार दिन पहले जारी किया गया है। अब सब कुछ कैलेंडर के हिसाब से चलेगा। जैसे हम लोग देखते थे कि विलंब होता था परीक्षा लेने में, रिजल्ट देने में, तो अब यूनिवर्सिटी का प्रयास ऐसा है कि हम लोग समय पे एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाएं, समय पर कॉपी वैल्यूएशन करें, समय पर रिजल्ट प्रकाशित कर दें, ताकि बच्चे आगे भी, कहने का मतलब अगर यहाँ से पास आउट होते हैं तो अगले यूनिवर्सिटी में या किसी और यूनिवर्सिटी में दाखिला दाखिला लेने में उनको सहूलियत हो सके। खैर, हम लोग बात करेंगे, उससे पहले जो लोग चैनल पे नए हैं आप लोग चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बगल में बेल आइकन है प्रेस करके रखिए, आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन अपडेट सबसे पहले मिलेगा। टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप में आपको यूनिवर्सिटी का कोई अपडेट आता है या यूट्यूब की तरफ, यूट्यूब पर अगर मैं कोई वीडियो अपलोड करूंगा, सपोज आपको वहां पर नोटिफिकेशन प्राप्त नहीं हुआ सब्सक्राइब करने के बाद भी, तो आपको टेलीग्राम ग्रुप से मिल जाएगा। या कोई भी एजुकेशन रिलेटेड आपका डॉक्यूमेंट है, आपका नोट्स है, सब कुछ उसी ग्रुप में मिलेगा, इसलिए टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लेना। आपको कुछ पूछना है आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करके पूछ सकते हैं, वहाँ मैं आपके जेन्युइन डाउट्स को जवाब देने का पूरा प्रयास करूँगा। Now let me start, और मैं आपको हर एक चीज़ थोड़ा थोड़ा बता देता हूँ, इसको आपको समझ लेना है। देखो, डिग्री पार्ट वन एग्जामिनेशन ये जो लिखा हुआ है सोलह से उन्नीस, ये कुछ पिछले वर्षों का रिकॉर्ड है, जो कैसे कैसे एग्जाम हुआ, कैसे कैसे रिजल्ट हुआ। देखो, ये चार दस दो हज़ार सत्रह से सत्रह ग्यारह दो हज़ार सत्रह तक सेशन सोलह से उन्नीस का पार्ट वन का एग्जामिनेशन हुआ था, मतलब सत्रह में हुआ होगा, फिर अठारह में सेकेंड ईयर और थर्ड ईयर एग्जाम कंप्लीट हो गया था और रिजल्ट आया था कितने दिनों में, लगभग आप देख सकते हो दो ढाई महीने में रिजल्ट Declared किया गया था। इसी तरह फिर डिग्री पार्ट टू का यहाँ पे डाटा दिया हुआ, डिग्री थ्री का है। फिर ये सत्रह से बीस का देखो हम लोग का जब हुआ था तो ये आठ आठ जून से स्टार्ट हुआ था। रिजल्ट कब तक आ गया था, तो मात्र दो महीने में, सॉरी लगभग चार महीने में लेट हुआ था।
फिर पार्ट टू का, ये पार्ट थ्री का हम ही लोगों का सेशन का है सत्रह से बीस का, फिर अठारह से इक्कीस का ये पुराना डाटा है। ये दिया हुआ है एज ऑन पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस बाईस मतलब पंद्रह बारह दो हज़ार बाईस तक के डाटा के अनुसार ये कुछ अपडेटेड आपका डाटा है। खैर हम लोग अब एग्जामिनेशन कैलेंडर आप लोगों के लिए देखें क्या है, ये मैं बताता हूँ। अब ये उन्नीस से बाईस सेशन का है, ये आपके सामने में, इसको आप देख सकते हो, ठीक है। आप इसको एक बार पढ़ लो, समझ लो। इतना बारी बारी से मैं चर्चा करूंगा तो वीडियो ज़्यादा लेंदी हो जाएगा, इसको शॉर्ट में मैं ख़त्म करने का प्रयास कर रहा हूँ। अब आप लोगों के लिए है, देखो 2020 से 23 ये जो सेशन वाले हैं उसका एग्जामिनेशन कब से होगा, डिग्री पार्ट टू का ये आपका हो गया बारह बारह दो हज़ार बाईस से छः एक दो हज़ार तेईस। अभी जो डिग्री टू का एग्जामिनेशन चल रही है उसका है। अब बात आता है डिग्री आ, डिग्री थ्री का। देखो यहाँ पे प्रपोज डेट दिया हुआ है मई, इसको मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ। प्रपोज डेट आप लोगों के डिग्री थ्री एग्जामिनेशन का मई 2023 है, मतलब मई तक आप लोगों का 2023 में डिग्री थ्री का एग्जामिनेशन स्टार्ट हो जाएगा, जिनका सेशन 20 से 23 है, यहाँ पे लिखा हुआ ये चीज़। इसका पीडीएफ मैं बाद में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, पहले इसको आप समझ लो कैसे तैयारी करना है, कैसे नोट्स बनाना है, नोट्स आपको कहाँ से मिलेगा, कैसे पढ़ना है, कॉपी कैसे लिखना है, इसके रिगार्डिंग एक अलग वीडियो सेपरेट से मैं बनाऊंगा, फेस वीडियो, वो अलग अलग टॉपिक है। इसमें सिर्फ हम लोग समझेंगे कि आप लोग का एग्जामिनेशन किस महीने में कौन से पार्ट का स्टार्ट हो जाएगा। इसी तरह अगर हम इक्कीस से चौबीस का बात करें तो ये हो चुका है हमारा degree part two propose date degree part two examination का जो है इक्कीस से चौबीस सेशन वाले का वो जून में है। तो जून का टारगेट अगर इसमें दिया गया है तो जून लास्ट से आप लोग का स्टार्ट हो जाएगा एग्जामिनेशन, तो आप लोग पहले से तैयार रहोगे। ये कैलेंडर जारी किया गया ऑफिशियल, यहाँ पर आपको एग्जामिनेशन कंट्रोलर का साइन और यहाँ पर आपको कहने का मतलब मुहर दिख रहा होगा, इसलिए इसमें कोई ये नहीं है कि that is this is counterfeit. So ये वेरीफाइड है और इसी के अनुकूल इनको एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाना है। अगर किसी तरह का कहने का मतलब एबनॉर्मल सिचुएशन नहीं आता है तो, जैसे कि डाटा सेंटर वाला कोर्ट अब में केस चल रहा था, ठीक है ना, अब वो सब लगभग सॉर्ट आउट हो चुका है, अब नया डाटा सेंटर लाया गया है जिसके द्वारा अब प्रयास रहेगा कि एग्जामिनेशन और रिजल्ट सौ समय आप लोगों को मिल जाए। इसी तरह अगर डिग्री पार्ट थ्री का अगर हम बात करें, प्रपोज डेट क्या है, देखो जून 2023 दिया गया है। अगर आप पार्ट वन का बात करो तो पार्ट वन आप लोग का एग्जामिनेशन जो है तेईस का वो कब तक हो जाएगा ये मैं बता देता हूँ, थ्री वन दो हज़ार बाईस ये हो गया आप लोग का, ये तो एग्जामिनेशन ख़त्म हो चुका है। आप लोग का पार्ट वन का एग्जामिनेशन जो है वो अप्रैल में हो जाएगा। सबसे पहले पार्ट वन का एग्जाम होगा, देखो यहाँ पे बाईस से पच्चीस वाले का दिया हुआ है, बाईस से पच्चीस वाले का तेईस में होगा फर्स्ट ईयर का, तो उसका अप्रैल में एग्जाम होगा। सबसे पहले पार्ट वन का, फिर पार्ट थ्री का और फिर पार्ट टू का। पार्ट टू का कब होगा, जून में, ठीक है। पार्ट वन, पार्ट थ्री और पार्ट टू, ऐसे सीरियल वाइज आपको समझना है। रिजल्ट डेट क्या दिया गया है, इसमें दिया गया है propose date of last week of August, किसका, थर्ड ईयर का, सॉरी थर्ड ईयर का बोल रहा हूँ मैं, सेकेंड ईयर का। उसके बाद अगर हम बात करें मई में दिया गया है तो इसका रिजल्ट आपको जुलाई में मिलेगा आपका थर्ड ईयर का, और अप्रैल वाले एग्ज़ाम का जो है सो वही मई से लेकर जून तक आप लोगों को रिजल्ट मिल जाएगा। ठीक है, ये यहाँ से आपको क्लियर रहना चाहिए और इसके अकॉर्डिंग आपको अपना तैयारी अभी से स्टार्ट कर देना है। अगर आप बुक से पढ़ते हो तो कौन कौन सा बुक पढ़ना है ये मैं बताऊंगा। अगर आप गेस पेपर पढ़ते हो तो गेस पेपर के लिए आप लोग रेखा पब्लिकेशन या फिर कोई अन्य गेस पेपर जो आपको सहूलियत हो पढ़ने में वो आप मार्केट से लेकर के उसका पढ़ना स्टार्ट कर दो। लेकिन मेरे हिसाब से पहले आप नोट्स को प्रिपेयर करो। या फिर पीजी का कुछ है, पीजी सेमेस्टर का, तो पीजी वाले बच्चे अपना देख लें क्योंकि बहुत सारे कम स्टूडेंट्स हैं जो पीजी वाले जो मेरे चैनल पे जुड़े हुए हैं। तो ये आपका पीजी के लिए है, ये मैं एक बार सामने में दिखा दे रहा हूँ, इसको एक बार आप देख लो और ख़ुद से एक बार आप समझ लो। इसको पढ़ोगे आपको समझ आ जाएगा, बहुत सिंपल है। फिर एग्जामिनेशन कैलेंडर ये है पीजी सेमेस्टर वन का, सेमेस्टर टू, सेमेस्टर थ्री, सेमेस्टर फोर, चार सेमेस्टर हमारा पीजी का होता है। ठीक है, ये आपका हो गया डिग्री वन, डिग्री टू और डिग्री थ्री का। मेन हमारा इधर है आप लोगों के लिए, ये हमारा पिछले मतलब पहले का डाटा है तो इसको आपको नहीं देखना उतना, ठीक है ना जी। तो उम्मीद कर रहा हूँ यहाँ से आपको हर एक पॉइंट आप क्रिस्टल क्लियर होगा कि आप लोग का एग्जामिनेशन कब से होगा। अप्रैल, मई, जून में फर्स्ट ईयर, थर्ड ईयर और सेकेंड ईयर का पूरा एग्जामिनेशन जो है फिनिश कर लिया जाएगा यूनिवर्सिटी के द्वारा। तो यहाँ से आपको हर एक पॉइंट क्रिस्टल क्लियर होना चाहिए। अगर फिर भी आपको कोई डाउट्स होगा तो please tell me in the comment comment box. Video अगर आप लोगों को अच्छा लगा तो वीडियो पे एक बार लाइक का बटन जरूर दबाएंगे, सब्सक्राइब कर लेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे। अगर आप लोग शेयर करोगे तभी यूट्यूब के द्वारा इस चैनल को दूसरे लोगों को भी रिकमेंड किया जाएगा। यूट्यूब के एल्गोरिदम में बने रहने के लिए आप लोगों के सपोर्ट का बहुत ज़रूरत है। तो इसी तरह के इंटरेस्टिंग पॉइंट के साथ ये है वीडियो का end. Thank you for listening and as always God bless you all.